नमस्कार, मेरा नाम दिनेश है और Technical Hindi में आपका स्वागत है। और अगर आप सीखना चाहते हैं कि अपने माउस को कीबोर्ड के जरिए कैसे चलाएं तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। इसके पहले आपको एक बात बता दूं कि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे यहाँ क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको हमारे आने वाले नए वीडियो के बारे में फ्री में जानकारी मिल सके। तो चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। सबसे पहले आपको अपने कंट्रोल पैनल में जाना है कंप्यूटर में। ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और जैसे आप कंट्रोल पैनल में जाते हैं यहाँ पे आपको एक ऐसी टैब ओपन हो जाएंगी। अगर आपको ऐसा नहीं दिखाई दे रहा तो आप स्टार्ट मेनू में डायरेक्ट भी टाइप कर सकते हैं EASES और SS central. ये देखिए, यहाँ से भी आप इसे ओपन कर सकते हैं।
Always in this section.
देखिए यहाँ से भी ओपन हो जाता है। और इसके बाद आप कंट्रोल पैनल पे क्लिक करके EasyAccess पे जाके इस पे क्लिक करना है। ये देखिए, इस पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम क्लिक करते हैं एक नई टैब यहाँ पे ओपन हो जाएंगी और यहाँ पे लिखा होगा इजे और एसेस सेंटर और इसमें कुछ फंक्शंस दिखाए होंगे, जैसे कि change how your mouse work. तो आपको क्या करना है, इस पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं change how your mouse work पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा नीचे control your mouse with keyboard. ये देखिए, आपको क्या करना है, सिर्फ इस टर्न ऑन माउस की पे क्लिक करना है। जैसे मैं अभी इस पे टिक करता हूँ और इसके बाद आना है सेटअप माउस की पे। और जैसे हम सेटअप माउस की पे जाते हैं एक नई टैब यहाँ पे ओपन हो जाएंगे और जिस पे लिखा है सेटअप माउस की। तो यहाँ पे आपको ये टर्न ऑन कर देना है और नीचे जाके इसकी स्पीड को आपको ये बढ़ा देना है। और इसके बाद एक्सेलरेशन स्पीड भी आपको इसकी बढ़ा देनी है। आप जैसे रखेंगे वैसे भी रख सकते हैं इसको। इसके बाद ये नीचे सेटिंग दी गई है, थोड़ी सेटिंग है इसमें कि न्यूमलॉक ऑन, मतलब जो न्यूमलॉक के नीचे जो बटन रहते हैं हमारे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तक, ये बटन से ये यूज होता है। तो देखिए इसको क्या करना है, वैसे के वैसे रहने देना है। फिर आप इसे ऑफ भी कर सकते हैं और ऑन भी कर सकते हैं। इसके बाद अप्लाई करें, इसे थोड़ा टाइम लगता है और इसके बाद ओके कर दें। और देखिए अब ये सेटिंग यहाँ पे सेव हो जाएंगी।
Always.
और देखिए अब हम चला के देखते हैं कि अपने न्यूम लॉक के नीचे जो 1 2 3 4 5 6 जो बटन है उससे माउस काम करता है या नहीं। तो देखिए मैं अभी 1 दबा रहा हूँ तो माउस ऐसे साइड में नीचे जा रहा है। अगर मैं 4 दबाऊंगा तो साइड में चला जाएगा, अगर मैं 7 दबाता हूँ तो थोड़ा आगे पावर ऐसे की ओर चल जाएगा। और देखिए अगर मैं 5 दबाता हूँ तो इस पर क्लिक हो जाएगा, तो मैं डबल क्लिक करूँगा तो कोई भी फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। और 8 दबाता हूँ तो ऊपर, 6 दबाता हूँ तो नीचे। तो चलिए अब हम कंप्यूटर की ओर जाते हैं। ये देखिए ये ऐसे करके अभी 5 दबाए, डबल टैप करें 5, मतलब 5 पे डबल क्लिक करें तो यहाँ से ओपन हो जाएगा। और इसके बाद हम जाएंगे सी डिस्क में। तो देखिए इस पर डबल क्लिक किया और ओपन। इसके बाद आप नीचे जाके इसे सिलेक्ट भी कर सकते हैं और 8 दबा के ऊपर भी जा सकते हैं। तो ऐसा सिंपल तरीका है कि आप अपने माउस अगर ख़राब हो गया हो तो आपने ये सेटिंग अगर करके रखी हो तो आप कीबोर्ड के ज़रिए भी माउस को कुछ देर के लिए चला सकते हैं। ये देखिए, और ये 5 दबा दिया तो अब ये चला गया। तो सिंपल तरीका है, आपको सिर्फ इसे और सेंटर में जाना है, वहाँ से माउस कीबोर्ड का फंक्शन ऑन कर देना है। दोस्तों आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें। आप हमारे यूट्यूब चैनल को यहाँ क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिससे आपको हमारे नए वीडियो रोजाना फ्री में देखने को मिलेंगे। धन्यवाद।